हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए वर्गोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं Ace of Swords reverse and retreat. और देखिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं नए आइडियाज़ की बात करता है, कहीं लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, एक डिटैचमेंट के साथ अपफ्रंट होके एक फाइटिंग स्पिरिट भी रखने की बात करता है। और देखिए इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि अगर आप एक फाइटिंग स्पिरिट रखेंगे, डिटैचमेंट के साथ हर चीज़ को डील करेंगे तो डेफिनेटली आपको सक्सेस भी मिलेगा। क्योंकि देखिए इस कार्ड में क्राउन बना हुआ है और इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि नए आइडियाज़ आपके माइंड में आ रहे हैं लेकिन आप नहीं इम्प्लीमेंट कर पा रहे हैं या फिर नहीं इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। कहीं आप लॉजिकली अपफ्रंट होके एक डिटैचमेंट के साथ, एक फाइटिंग स्पिरिट के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और देखिए इन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा चेक करके अगर आप करेक्ट कर लेंगे तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा। और देखिए नीचे रिट्रीट का कार्ड टाइमली डिपार्चर की बात करता है, या मैं कह सकती हूँ कि सही टाइम पे चीज़ों से विड्रॉ करने की या फिर let go करने की भी बात करता है। जैसे होता है ना माइग्रेटरी बर्ड्स, जैसे ही सीज़न बदलता है फट से वो जगह भी बदल लेती हैं, भले ही उस जगह से उन्हें कितनी भी अटैचमेंट हो, भले ही उस जगह पे वो कितना भी अच्छा फील कर रही हों, क्योंकि उन्हें पता होता है कि अगर उन्होंने सही टाइम पे इस जगह को नहीं छोड़ा तो वो अपने लिए काफ़ी प्रॉब्लम्स, काफ़ी इश्यूज़ ला सकती हैं। और इसी तरीके से देखिए हम लोग भी जब टाइमली चीज़ों से विड्रॉ करते हैं तब कहीं एक बेटर एनर्जीज़ अपनी लाइफ में लेकर आते हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत सारे मसले, बहुत सारी प्रॉब्लम्स अपनी लाइफ में अवॉइड करते हैं। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं जिसके लिए रिट्रीट का कार्ड आपको विड्रॉ करने की बात करता है। लेकिन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि सही टाइम पे आप विड्रॉ करें, सही टाइम पे आप let go करें। कुछ लोगों के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई जॉब हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई आदत बिहेवियर हो सकता है। फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है, इनफैक्ट सबके लिए डिफ़र कर सकती है, जिसको लेकर आपको सही टाइम पे विड्रॉ करना है और let go करना है। और देखिए ऐसा अगर आप करेंगे तो आप काफ़ी चीज़ों को अपनी लाइफ में आसान कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए five of pentacles reverse and the arousing के कार्ड्स हैं। और देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं रिजेक्शन की बात करता है, कहीं एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है, और देखिए कहीं पैसे मनी से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज भी रहने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये इश्यूज़, ये मसले डिफ़र कर सकते हैं। ओवरऑल के लिए देखिए हो सकता है कि किसी इंसान से किसी हेल्प, किसी सपोर्ट की आपको उम्मीद थी और कहीं उनकी तरफ से वो सपोर्ट, वो हेल्प आपको नहीं मिल रहा है, इसलिए एक रिजेक्शन आप महसूस कर रहे हैं। या फिर हो सकता है कि किसी लव्ड वन की तरफ से आपको लग रहा है कि भाई उतना अफेक्शन, उतना अटेंशन वो आपको नहीं दे रहे जितना नॉर्मली वो देते हैं या फिर जितना आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं। और देखिए ये दो चीज़ें मेरे माइंड में आई हैं, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं, डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिसको लेकर कहीं एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर जिसको लेकर कहीं आप बहुत अच्छा नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए यहाँ पे पैसे, मनी, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से भी रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है या फिर आप कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं और आपको लग रहा है कि भाई उतने पैसे इस वीक आपके पास नहीं हैं। फिर से देखिए जो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिनको लेकर किसी लेवल पे आप परेशान हो रहे हैं। और देखिए अराउजिंग का कार्ड कहता है shake up, that is a wake up call. तो देखिए एक तरीके से ये कार्ड एक अलार्म की बात करता है, एक you know घंटी अपने माइंड में किसी चीज़ को लेकर बजाने की बात करता है। क्योंकि देखिए कितनी चीज़ें होती हैं ना हमारी लाइफ में जो हमें अच्छी नहीं लग रही होती हैं, जो हमें किसी लेवल पे परेशान कर रही होती हैं, लेकिन हम उनको इग्नोर करते हैं, हम उनको अवॉइड करते हैं, हम उन पे अटेंशन ही नहीं देते हैं। और यहाँ पे भी देखिए सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। कुछ लोगों के लिए हेल्थ से रिलेटेड हो सकता है कि अगेन आप अच्छा नहीं फील कर रहे हैं और आपको मन ही मन लग रहा है कि भाई आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, लेकिन आप आलस कर रहे हैं या फिर आप उस सिचुएशन को अवॉइड कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए कोई लव्ड वन का बिहेवियर हो सकता है जो आपको अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक नहीं लग रहा है और आप उसको अवॉइड कर रहे हैं। और देखिए ये कार्ड कहता है कि आपने अवॉइड नहीं करना, क्योंकि ये ही यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए साइन है और आपने जाग के इन चीज़ों को अपफ्रंट होके डील करना है। आपने समझना है कि भाई अगर ये इंसान आपको अटेंशन नहीं दे रहा है तो शायद इनके मन में आपके लिए वो प्यार नहीं है, वो मोहब्बत नहीं है। तो या तो आप उनको अवॉइड करें या फिर अपनी एक्सपेक्टेशंस को कम करें। तो देखिए कैसे आप इस चीज़ को बेटर कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें, आप इग्नोर ना करें। और ऐसे ही देखिए हेल्थ से रिलेटेड छोटा मोटा भी अगर आपको डिस्कम्फर्ट लग रहा है तो आप तुरंत जाके डॉक्टर को मिलें। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहीं यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए होमवर्ड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है take yourself out on a date. तो देखिए ये भी कार्ड वही चीज़ बोल रहा है जो मैंने आपको अभी कहा है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बोल रहा है। ये कार्ड कह रहा है कि आप थोड़ा सा पॉज करें और अपने साथ टाइम स्पेंड करें, थोड़ा सा एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहें, चीज़ों को और अच्छे से समझें आगे बढ़ने से पहले, या फिर कोई भी एक्शन, कोई भी इनिशिएटिव किसी भी लाइफ के एरिया में आप लेना चाह रहे हैं, अगेन आप उसको अच्छे से समझें, आप अपने साथ टाइम स्पेंड करें, अपने आप को प्रायोरिटाइज़ करें, अपने साथ डेट पे जाएं, अपने आप को अगेन मैं कहूँगी कि कैसे आप खुश रख सकते हैं उस पे आप फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।